इजी टू डिजैन में आपका स्वागत है आज हम सिखेंगे एड़बांश डोल क्या होता है और इसे कैसे इंसर्ट करते हैं तो चलिए सुरू करते हैं पिछली लेक्चर में हमने यह 3D model बनाया था और इसमें whole wizard सिखा था आज हम इसमें advanced whole सिखेंगे counter board को delete करेंगे अब हम इसमें advanced whole insert करेंगे तो features में किलिक करें hole wizard के नीचे एक arrow है इस पे किलिक करें और advanced hole पे किलिक करें advanced hole में type और position सेलेक्ट करना होता है type में bolt head का type और एक face सेलेक्ट करना होता है जिस face पे हम bolt head कट करना चाहते हैं जैसे हम इस face पे bolt head कट करना चाहते हैं तो इस face को सेलेक्ट करेंगे तो देखिए यहां पे एक preview दिखाई दे रहा है head का नीचे की तरफ drag कीजिए तो इस्टेंडर्ड दिया गया है इसमें nc inch, nc metric, as, bsi, din, gb, is, iso तो आप अपने requirement के हिसाब से सलेक्ट करें हम यहां पे nc metric select करेंगे और type में hex bolt select करेंगे और size m10 रखेंगे side में एक near side का window pop up हो रहा है इसमें आप reverse direction कर सकते हैं और यहां पे hex bolt का type select कर सकते हैं near side counter board, near side counter sink, near side taper tap four side counter board, four side counter sink, four side taper tap hole और straight tap तो आप इन में से कोई एक select कर सकते हैं अपने requirement के हिसाब से हैं हम यहां पे near side counter board select करेंगे और position में हम location identify करते हैं तो हम यहां पे insert करेंगे एक हम यहां पे insert करेंगे आप चाहें तो dimension प्रोवाइड कर सकते हैं smart dimension पे click करें 20mm, ENTER 20mm, ENTER 25mm, ENTER 25mm, ENTER ok कीजिए तो यह देखिए M10 hex bolt का head side cut हो गया आप चाहें तो इसमें end condition लगा सकते हैं advanced hole 1 पे right click करें edit future और इसे नीचे की तरफ drag कीजिए और यहां पे end condition दिया गया इस पे click करें और इसे कीजिए throw all ok तो यह देखिए यह पूरा thickness तक cut हो गया यह था advanced hole बहुत आसान है आप practice करते रहें वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद प्राइब